सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की WRKSHEET 18 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास आठवीं की WRKSHEET है, विषय सामाजिक विज्ञान है, 22 सितंबर 2021 की WRKSHEET है। टॉपिक है मृदा संरक्षण, जल, जल की उपलब्धता की समस्या। तो मृदा संरक्षण, मृदा संरक्षण के कुछ तरीके नीचे दिए गए हैं। कौन-कौन से तरीके हैं? पहला ये चित्र है बच्चों, समोच्च रेखीय जुताई, ठीक है, ये चित्र दिया हुआ है। सेकंड इसे बोलते हैं रक्षक मेखलाएं, इससे भी मृदा संरक्षण होता है, मतलब मिट्टी को बचाया जा सकता है। तीसरा ये हो गया वेदिका फार्म, ये एनसीईआरटी से ली गई हैं सारी पिक्चर्स जितनी भी आपकी बुक्स हैं। फोर्थ है ये मल्च बनाना। फिफ्थ है बीज की फसल उगाना। नेक्स्ट है चट्टान बांध। तो मल्च बनाना क्या होता है? पौधों के बीच की खाली जगह को, जो खाली ज़मीन होती है उसे भूसे की तरह कार्बनिक पदार्थ की एक परत के साथ कवर किया जाता है, मतलब उसे ढक दिया जाता है, और यह मिट्टी की नमी को बनाए रखने में मदद करता है, उसे कहते हैं मल्च बनाना। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको। अब आगे देखिए वेदिका फार्म क्या होता है बच्चों। चौड़ी सपाट ढलान पर चौड़े सपाट कदम या छतों को बनाया जाता है ताकि फसलों को उगाने के लिए सपाट सतह उपलब्ध हो। इस प्रकार सतह अपवाह और मिट्टी का कटाव कम होता है। ये सब जितनी भी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं, ये मिट्टी को बचाया जा सके, उसको, अ, संरक्षित रखा जा सके, उसका संरक्षण हो सके, इसलिए बताया जा रहा है। समोच्च रेखीय जुताई देखिए, पहाड़ी ढलान के समोच्च के समानांतर जुताई करने से ढलान नीचे प्रवाहित होने वाले पानी के लिए एक प्राकृतिक अवरोध बनता है। अवरोध मीन्स रुकावट बनता है। रक्षक मेखलाएं में क्या होता है देखिए, तटीय और शुष्क क्षेत्रों में पवन की गति को रोकने के लिए वृक्षों की कतारें लगाई जाती हैं ताकि मृदा आवरण को बचाया जा सके। समोच्च रेखीय रोधिकाएं क्या होती हैं बच्चों? समोच्च रेखाओं पर रोधिकाएं बनाने के लिए पत्थरों, घास, मृदा का उपयोग किया जाता है। रोधिकाओं के सामने जल एकत्रित करने के लिए खाइयाँ बनाई जाती हैं। चट्टान बांध क्या होता है? पानी के प्रवाह को धीमा करने के लिए चट्टानों को ढेर किया जाता है। यह हमें मिट्टी के नुकसान को रोकने में मदद करता है। बीज की फसल उगाना में वर्षा दोहन से मृदा को संरक्षित रखने के लिए या सुरक्षित रखने के लिए जो वर्षा दोहन होता है उससे अलग अलग समय पर भिन्न फ़सलें एकांतर कतारों में उगाई जाती हैं। अब यहाँ पर जल के बारे में बताया हुआ देख लेते हैं। पृथ्वी की सतह का तीन चौथाई हिस्सा एक महत्वपूर्ण नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है, जिसे पानी के रूप में जाना जाता है। महासागर पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भाग पर फैले हुए मतलब तीन में से दो भाग समझ लीजिए आप, ठीक है? सेवेंटी परसेंट लगभग। मीठे पानी का केवल दो दशमलव सात प्रतिशत हिस्सा है और इसमें से सत्तर प्रतिशत मतलब दो दशमलव सात का भी सत्तर प्रतिशत तो आप ये मान लीजिए बस एक ही प्रतिशत ऐसा बचता है जो आप तक पहुँचता है। बाकी उसका भी सत्तर प्रतिशत हिस्सा भाग कहाँ का है? अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ़ की चादर और ग्लेशियरों के रूप में मिलता है और वह अपने स्थान के कारण दुर्गम है। मतलब वहाँ तक हमारा पहुँच पाना मुश्किल है। इस प्रकार मीठे, इस प्रकार मीठे पानी का केवल एक प्रतिशत मानव उपभोग के लिए उपयोगी है। क्योंकि बच्चों, जब वो चादर में है, बर्फ़ की चादर में, ग्लेशियरों में तो वहाँ तक तो हम पहुँच नहीं पाते। जहाँ बहुत बर्फ़ है, वहाँ है वो हिस्सा। तो हम तक तो बस एक प्रतिशत ही हिस्सा आ पाता है मीठे जल का, जो कि हमारे उपभोग में आता है, हमारे यूज़ में आता है। पानी को ना तो पृथ्वी से जोड़ा जा सकता है और ना ही घटाया जा सकता है। और इसकी कुल मात्रा स्थिर रहती है। इसकी प्रचुरता में विविधता प्रतीत होती है, क्योंकि ये वाष्पीकरण, वर्षण और वहाँ की प्रक्रियाओं तथा महासागरों, वायु, भूमि और पुनः महासागरों में चक्रण द्वारा निरंतर गतिशील है। इसी को जल चक्र भी कहा जाता है। मतलब पहले वाष्पीकरण होता है, फिर वर्षण होता है और फिर वो पानी फिर से क्या धरती पर आ जाता है। ठीक है तो ये प्रक्रिया चलती रहती है। अब जल की उपलब्धता की समस्या देखिए, दुनिया के अधिकांश हिस्से मीठे पानी की आपूर्ति की कमी का सामना कर रहे हैं। जलवायु क्षेत्रों में स्थित देश जो सूखे के लिए अति संवेदनशील है, पानी की कमी की बड़ी समस्याओं का सामना करते हैं। इस प्रकार पानी की कमी मौसमी या वार्षिक वर्षण में विविधता का परिणाम हो सकती है या पानी का अति उपयोग और पानी के स्रोतों के दूषित होने के कारण होती है। तो क्वेश्चन आंसर देखेंगे बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन है, मृदा संरक्षण की आवश्यकता क्यों है? टू, थ्री, फोर देखते भी हैं, इन्हें करते भी हैं, समझते भी हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर वन है, मृदा संरक्षण की आवश्यकता क्यों है? इसका आंसर लिखेंगे, मृदा की उत्पादकता व उर्वरक उर्वरकता को बनाए रखने के लिए मृदा संरक्षण की आवश्यकता है कि मिट्टी जो है उससे खेती अच्छी हो सके, फसलें अच्छी उग सकें, उसकी उत्पादकता बनी रहे, उर्वरकता बनी रहे, इसलिए मृदा संरक्षण की आवश्यकता है।
क्योंकि हम लोग किस पर डिपेंड है? कृषि पर डिपेंड है। ठीक है, अब सेकंड है, मृदा संरक्षण की विधियाँ मल्च बनाना और बीज की फ़सल उगाना में क्या अंतर है समझाइए। तो इसका आंसर आप लिखेंगे बच्चों। उत्तर नंबर दो में मल्च बनाना पौधों के बीच की खाली ज़मीन को भूसे की तरह कार्बनिक पदार्थ की एक परत के साथ कवर किया जाता है और ये मिट्टी की नमी को बनाए रखने में मदद करता है। और साथ ही लिखेंगे इसमें बीज की फ़सल उगाना। वर्षा दोहन से मृदा को सुरक्षित रखने के लिए अलग अलग समय पर फ़सलें एकांतर कतारों में उगाई जाती हैं। प्रश्न नंबर तीन में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ताज़े पानी का केवल एक प्रतिशत हिस्सा ही मानव के लिए क्यों उपयोगी है? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, मीठे पानी का केवल दो दशमलव सात प्रतिशत हिस्सा है और इसमें से लगभग सत्तर प्रतिशत भाग बर्फ़ की चादरों और ग्लेशियर के रूप में मिलता है और वह अपने स्थान के कारण दुर्गम है मतलब उन स्थानों तक पहुँच पाना मुश्किल है, कठिन है। इस प्रकार ताज़े पानी का केवल एक प्रतिशत मानव के लिए उपयोगी है। प्रश्न नंबर चार में पूछा हुआ है, पृथ्वी की सतह पर पानी का वितरण किस प्रकार है समझाइए। तो इसका आंसर लिखेंगे, पृथ्वी की सतह पर दो दशमलव सात प्रतिशत जल ही मीठा जल है, बाकी सत्तानवे दशमलव तीन प्रतिशत जल महासागरों में स्थित है। तो बच्चे वर्कशीट कंप्लीट हो गई है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.